Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं ढाबा स्टाइल आलू का पराठा, लेकिन कुछ एक अलग ही ingridents इसमें ऐड करेंगे जिससे ये टेस्टी पराठा बहुत ज़्यादा लाजवाब बन जाएगा। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी अपने घर पर किस तरह से बनाएंगे। तो ये देखिए, मैंने आलू को पहले बॉयल कर लिया था अच्छी तरह से। पांच आलू हैं जिसे मैंने बॉयल करके लिया है और इसे मैंने हाथों से अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब हम डालेंगे इसमें कटा हुआ प्याज, कटी हुई अदरक और कटी हुई हरी मिर्च। एक प्याज लिया था, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च मैंने इसमें कट करके ऐड कर दी हैं। तो साथ में ही डाल देंगे काफ़ी सारा हरा धनिया और ये डाल रहे हैं हम खूब सारे मसाले, जिसमें मैंने लिया लाल मिर्च का पाउडर, कसूरी मेथी, गरम मसाला, साथ में चाट मसाला और ये है अनारदाने का पाउडर, अजवाइन आधा चम्मच, एक चम्मच के करीब मैंने लिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच ही लिया है साबुत जीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है नमक। तो ये सभी मसाले हम डाल देंगे इस आलू में, मैश किए हुए आलू में। तो चलिए अब इन्हें हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें कोई चीज़ हमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी हमारा ये झटपट से ढाबा स्टाइल आलू का पराठा घर पर ही बनकर तैयार हो जाएगा। और ये मसाले बहुत ज़रूरी हैं फ्रेंड्स, इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो चलिए मैं हाथों से इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेती हूँ। और ये देखिए कितना ड्राई हमारा ये आलू का मिक्सचर बनकर तैयार हो गया है, यानी कि आलू के पराठे की स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। इस समय आप इसमें मसाले चेक कर सकते हैं, नमक मिर्च वगैरह, और अगर आपको कम लगे तो और डाल दीजिए, अगर ज़्यादा है तो इसमें थोड़े से आलू और मिक्स कर दीजिए। वैसे तो मैंने बिल्कुल परफेक्ट इसमें सभी चीज़ें ऐड की हैं। तो चलिए अब मैं आटा पहले से ही लगा चुकी हूँ और बना लिए हैं पेड़े। तो अब फटाफट से बेलना स्टार्ट करते हैं। आटा हमें बिल्कुल जैसे रोटी चपाती के लिए हम बनाते हैं या सिंपल परांठे के लिए बनाते हैं, वही आटा मैंने लगाकर तैयार किया है। आप इसकी वीडियो मेरे चैनल पर देख सकते हैं, दो तीन मैंने वीडियो आटे की अपलोड की हुई हैं। तो अब डालेंगे इसमें हम आलू की स्टफिंग। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त हमारी ये आलू की स्टफिंग बनकर तैयार हुई है। अगर और बढ़िया इसको आप देना चाहते हैं टेस्ट तो डाल दीजिए इसके ऊपर एक से डेढ़ चम्मच नमकीन भुजिया। जी हाँ, नमकीन सेव डाल दीजिए। फ्रेंड्स आप यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी हमारा ये आलू का परांठा बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैंने डाल दिया है डेढ़ चम्मच के करीब नमकीन सेव, और सेव में भी आपको पता है मसाले होते हैं, तो बना लिया है बढ़िया सा स्टफ्ड पेड़ा। और तवा मैंने रख दिया है फ्लेम ऑन करके मीडियम फ्लेम पर। फटाफट से इसे बेल लेते हैं थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए।
और देखिए बिल्कुल भी हमारा जो Paratha है ना फटेगा नहीं फ्रेंड्स, बहुत ही इजीली ये बेलकर तैयार हो जाएगा। क्योंकि देखिए मैंने आलू को पहले अच्छी तरह से बॉयल कर लिया था कुकर में और उसे मैंने फ्रिज में रख दिया था थोड़ी देर के लिए। जब वो बिल्कुल ठंडे हो गए तो बार मैंने निकाल कर उसका छिलका उतार कर उसे अच्छी तरह से मैश कर लिया। तो आप भी इसी तरह से कीजिए, पानी बिल्कुल भी उसमें ज़्यादा स्टोर नहीं होता है। और जब भी आप आलू को बॉयल करें ना फ्रेंड्स, तो थोड़े से पानी में, यानी कि आधा गिलास पानी में आलूओं को बॉयल कीजिए, ज़्यादा पानी मत डालिएगा कुकर में, तो हमारे आलू बहुत अच्छी तरह से बॉयल हो जाते हैं। तो चलिए मैंने Paratha डाल दिया है तवे के ऊपर, अब इसे सिकने देते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी simple simple easy easy videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो चलिए जब तक तवे वाला Paratha सीखता है तब तक हम दूसरा Paratha भी बेल कर तैयार कर लेते हैं। और देखिए अब आप इसके ऊपर देसी घी लगाइए, सरसों का तेल लगाइए या सिंपल ऑयल लगाइए, ये आपके ऊपर है, जो भी आपको पसंद है या आप जो खाते हैं आप इस इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो चलिए फटाफट से लगाते हैं इसके ऊपर ऑयल और इसे सेकना स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। मीडियम फ्लेम पर ही इसे बनाइएगा, हाई फ्लेम बिल्कुल मत रखिएगा, क्योंकि जो Paratha है ना बाहर से थोड़ा क्रिस्प हो जाए ना तो अच्छा लगता है खाने में। तो बहुत ही खुशबू आनी स्टार्ट हो जाती है फ्रेंड्स, जब Paratha सिकना स्टार्ट होता है ना तो इतनी ज़बरदस्त खुशबू आती है, मैं आपको बता नहीं सकती। वैसे तो आप सभी जानते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये मसाले जो मैंने इसमें ऐड किए हैं, आलूओं के पराठे को अगर आपको बनाकर खाना है ना तो ये सभी मसाले आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। अनारदाना तो ज़रूर डालिएगा, अनारदाने से आलू के पराठे में जान आ जाती है। तो चलिए फटाफट से हमारा Paratha भी बन गया है, तो बना लेते हैं बढ़िया से पराठे और फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए पराठे हमारे बिल्कुल तैयार है। मैंने सर्व किया है इसे मक्खन के साथ, आप घी के साथ कर सकते हैं, आम के अचार के साथ कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और।